Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh, Uttar Pradesh. दोस्तों, उत्तर प्रदेश सरकार का फरमान है कि उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो भी परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं, वो एक फेज्ड मैनर में जल्द ही दोस्तों खुल जाने हैं। जहां एक ओर उच्च प्राथमिक विद्यालय यानी कक्षा छः से आठ तक के विद्यालय 10 फरवरी से खुलेंगे, वहीं कक्षा एक से पाँच तक के स्कूल एक मार्च से दोस्तों खुलने हैं। अब विद्यालय दोस्तों खुल जाएंगे, जाहिर सी बात है बच्चे विद्यालयों में दस्तक देंगे। अब शिक्षकों का काम दोस्तों यहाँ पे चुनौतीपूर्ण हो जाता है, क्योंकि शिक्षकों को पहली बात तो ये है कि कोरोना नामक जो प्रोटोकॉल है, जो एसओपी है, जो भारत सरकार और उत्तर प्रदेश सरकार ने जारी किया है, उसको फॉलो करना पड़ेगा और गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली बच्चों को अनुशासित तरीके से बैठाना होगा। बच्चे जब कक्षाओं में अनुशासित तरीके से बैठ जाते हैं तो शिक्षकों का काम दोस्तों शिक्षण कार्य का शुरू होता है। अब बात ये उठती है कि जो शिक्षण का प्रारूप हो वो कैसा हो। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, सौ दिन की रेमेडियल टीचिंग आपको करनी है। सौ दिवस का ध्यानाकर्षण कक्षाएं आपको चलानी हैं। अब आप कहेंगे किन बच्चों के साथ हम ऐसा शिक्षण कार्य करें। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सेट टू का जो एग्ज़ाम हो चुका है, जिसके रिज़ल्ट आ चुके हैं और आपने अभिभावकों को सेट टू का रिपोर्ट कार्ड डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया होगा। तो सेट टू का जो रिपोर्ट कार्ड है, पूरे के पूरे विद्यालय का पीडीएफ संबंधित ब्लॉक संसाधन केंद्र से संबंधित हेडमास्टर को दोस्तों प्रेषित किया गया था। वो पीडीएफ आपके पास अभी भी अवेलेबल होगा। तो सेट टू के रिपोर्ट कार्ड में ऐसे बच्चे को आप चिन्हित करें, उनका चिन्हांकन करें जो कि सी, डी और ई कैटेगरी के बच्चे हैं। तो जो बच्चे सी, डी, ई कैटेगरी के बच्चे हैं उनके साथ आपको रेमेडियल क्लासेस करनी होंगी और ये रेमेडियल क्लासेस हंड्रेड डेज़ की होंगी। आते हैं वीडियो के माध्यम से पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन से आपको दोस्तों रूबरू कराते हैं।
दोस्तों, बात करते हैं लखनऊ से। यही कि कोरोना महामारी के कारण प्रदेश में पिछले साल से बंद चल रहे कक्षा छः से आठ तक के सभी स्कूल 10 फरवरी से खुलेंगे। वहीं कक्षा एक से पाँच तक के प्राइमरी स्कूल एक मार्च से खुलेंगे। बेसिक शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को इस बारे में शासनादेश जारी कर दिया है। प्रदेश में उच्च प्राथमिक स्कूल लगभग ग्यारह महीने और प्राथमिक विद्यालय साढ़े ग्यारह महीने बाद खुलेंगे। दोस्तों, ग्यारह महीने का ये दौर रहा, बड़ी विषम परिस्थितियाँ रही, बड़ा विप्लवकारी समय रहा। पूरे देश में एक प्रकार से एक प्रकार से भय, असमंजस, दहशत और द्वंद्व की स्थिति रही, लेकिन देश दोस्तों उससे उभरा। आज हिंदुस्तान को पूरी दुनिया आशा भरी नज़रों से दोस्तों देख रहा है। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन के मामले में इंडिया टॉप पे है। इंडिया दोस्तों इस समय टॉप पे है, क्योंकि जिस गति से यहाँ पे वैक्सीनेशन हो रही है, जिस तरीके से एक एक जो कोरोना के हेल्थ वर्कर्स हैं उनको इम्यूनाइज किया जा रहा है, वो दोस्तों काबिल तारीफ़ है। पूरी दुनिया में आज भारत की साख ख़ास तौर पे स्वास्थ्य के मामले में, ख़ास तौर पे एक अदृश्य बीमारी के मामले में और जिस तरीके से इंडिया ने उसको टैकल किया है, पूरा वर्ल्ड दोस्तों भारत के संबंध में, स्वास्थ्य के संबंध में, उसकी लीडरशिप के संबंध में एक सकारात्मक और एक आशावादी दृष्टिकोण से दोस्तों जुड़ गया है। तो ये जो प्रदेश में उच्च प्राथमिक स्कूल लगभग ग्यारह महीने और प्राथमिक विद्यालय दोस्तों साढ़े ग्यारह महीने बाद खुलने हैं। हम बात करते हैं माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को जो फाइल पुटअप की गई थी कि स्कूल पंद्रह फरवरी से खुलने हैं। माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपने पूरे के पूरे जो प्रशासनिक तबका है, पूरी की पूरी जो कोविड नाइन्टीन की टीम है, उसके प्रशंसनीय कार्यों को दृष्टिगत रखते हुए और अपनी क्षमता पे विश्वास करते हुए विद्यालयों को दोस्तों 10 फरवरी से ही खोलने का आदेश दे दिया।
कोविड संक्रमण 19 के कारण बंद विद्यालयों को खोलने के संबंध में शिक्षा निदेशक बेसिक ने भी सभी बीएसओ को दोस्तों आदेश जारी किया है। बेसिक शिक्षा विभाग ने कक्षा छः से आठ तक के स्कूलों को 15 फरवरी और प्राइमरी स्कूलों को 1 मार्च से खोलने का प्रस्ताव माननीय मुख्यमंत्री जी की मंजूरी के लिए भेजा था। माननीय मुख्यमंत्री जी ने कक्षा छः से आठ तक के स्कूलों को 10 फरवरी से ही खोलने का निर्देश दिया है, जबकि प्राइमरी स्कूल 1 मार्च से खुलेंगे। बेसिक शिक्षा विभाग की अपर मुख्य सचिव श्रीमती रेणुका कुमार की ओर से जारी शासनादेश में उच्च प्राथमिक व प्राथमिक स्कूलों के संचालन में कोविड प्रोटोकॉल और इस बारे में केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय की ओर से जारी मानक प्रक्रियाओं एसओपी का पालन करने के लिए कहा गया है। कोरोना संक्रमण की दस्तक को देखते हुए शासन ने पिछले साल 13 मार्च को प्रदेश में कक्षा एक से आठ तक के सभी स्कूलों को बंद करने का आदेश दिया था। प्रदेश में कक्षा नौ से बारह तक के स्कूल पिछले साल ही 19 अक्टूबर से और विश्वविद्यालय 23 नवंबर से खुल चुके हैं। कोविड संक्रमण 19 के कारण बंद परिषदीय विद्यालयों को खोलने के संबंध में आदेश जारी किया गया है। और बात अभी जो हम आपके साथ कर रहे थे कि रेमेडियल टीचिंग पर होगा फोकस, चलेगा सौ दिन का विशेष अभियान। परिषदीय स्कूलों के खुलने पर प्रेरणा ज्ञान उत्सव नामक सौ दिनों का विशेष अभियान चलाया जाएगा। दोस्तों, एक उत्सव चलना है और ये उत्सव है प्रेरणा ज्ञान उत्सव, और ये उत्सव, ये सेलिब्रेशन हंड्रेड डेज का होगा और ये एक प्रकार का स्पेशल कैंपेन है उत्तर प्रदेश सरकार का, खास तौर पे ऐसे बच्चों के साथ जिनको रेमेडियल टीचिंग का रिक्वायरमेंट है। हंड्रेड डेज का दोस्तों ये वर्क होना है। अभियान का उद्देश्य कोरोना महामारी के कारण बाधित हुई पढ़ाई की भरपाई करना है। बच्चों के प्रारंभिक आकलन के आधार पर सौ दिनी अभियान के दौरान उनकी रेमेडियल टीचिंग उपचारात्मक शिक्षा पर फोकस होगा ताकि वे कक्षा के अनुरूप अपेक्षित लर्निंग आउटकम प्राप्त कर सकें। कोरोना संक्रमण के दौरान बेसिक शिक्षा विभाग की ओर से परिषदीय स्कूलों के बच्चों के लिए ई पाठशाला संचालित की गई, फिर भी बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हुई। परिषदीय स्कूलों के खुलने के बाद प्राथमिक कक्षाओं के सभी बच्चों का गणित और भाषा ज्ञान जानने के लिए इन विषयों में उनका प्रारंभिक आकलन किया जाएगा ताकि पता चल सके कि बच्चों ने अब तक क्या सीखा है। इसके बाद बच्चों की एक्सीलरेटेड लर्निंग पर फोकस होगा। तो यहाँ पे दोस्तों भाषा और गणित की बात हो रही है।
लर्निंग आउटकम भी एक ग्राउंड हो सकता है। भाषा और गणित जो प्रेरणा लक्ष्य का है वो भी एक ग्राउंड हो सकता है। प्रेरणा लक्ष्य मार्च 2023 में हमें प्राप्त करना है। उस ग्राउंड पे जो आपका कक्षावार प्रेरणा लक्ष्य है, कक्षावार बच्चों का चिन्हांकन कर लें कि कौन प्रेरणा लक्ष्य के कितने करीब है और उसके अनुरूप भी आप भाषा और गणित का प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक प्राप्त करके बिल्कुल एक्सीलरेटेड लर्निंग पर फोकस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल पे कमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन पर प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.